हाँ तो भाई इलेक्ट्रिकल ब्रांच वालों अलर्ट हो जाओ, क्योंकि आज इस वीडियो में आपको जो जानकारी मिलने वाली है शायद आपको ना पता हो और कोई कॉलेज आपको ये जानकारी नहीं देने वाला। हेलो दोस्तों, welcome back to my YouTube channel Gemba Gyan. दोस्तों आज की ये वीडियो स्पेशली Electrical engineering के स्टूडेंट्स के लिए है। आज इस वीडियो में मैं आपको तीन ऐसे special job oriented industrial skills के बारे में जानकारी देने वाला हूं, जिसे कि हर इलेक्ट्रिकल स्टूडेंट को सीखना ही चाहिए अगर उसको इंडस्ट्री में इलेक्ट्रिकल ब्रांच से रिलेटेड जॉब चाहिए तो। देखो दोस्तों, अगर आप किसी अच्छे कॉलेज से हो या आपके कॉलेज में कंपनी आती है तो होपफुली आपको जॉब मिल जाए, बट अगर आपको इंडस्ट्री में Electrical engineering जो कि आपका पैशन है उससे रिलेटेड जॉब चाहिए तो आपको स्टार्टिंग से इन स्किल्स को जरूर सीखना चाहिए और अपने रिज्यूम में मेंशन करना चाहिए, ताकि वैसे रिक्रूटर जो कि स्पेशली इलेक्ट्रिकल ब्रांच के स्टूडेंट को फाइंड कर रहे हैं वो आपके रिज्यूम की ओर अट्रैक्ट हो और आपको चूज करे। और आज मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप उन स्किल्स को फ्री में सीख सकते हो और अपने रिज्यूम में मेंशन करके एक अच्छी जॉब पा सकते हो। तो चलिए बिना किसी देरी के आज की इस वीडियो के मेन कंटेंट को स्टार्ट करते हैं। तो चलिए सबसे पहले समझते हैं कि मैं किस बेस पे कह रहा हूं कि इन स्किल्स को सीखने के बाद आपको इलेक्ट्रिकल ब्रांच से रिलेटेड जॉब मिलेगी। देखो दोस्तों, हर इंडस्ट्री में अलग अलग डिपार्टमेंट्स होते हैं, जिनमें कि दो स्पेशल डिपार्टमेंट होते हैं। पहला होता है मेंटेनेंस डिपार्टमेंट, दूसरा होता है रोबोटिक्स एंड ऑटोमेशन। हर इंडस्ट्री में इसे अलग अलग नाम से भी जाना जा सकता है, बट ये दो कोर डिपार्टमेंट है। इनमें इलेक्ट्रिकल ब्रांच वालों की स्पेशल रिक्वायरमेंट होती है, क्योंकि इनका काम होता है मशीनों की देखभाल करना, मशीनों को मेंटेन करना, ब्रेकडाउन हैंडल करना, अलग अलग टाइप के इंप्रूवमेंट प्रोजेक्ट्स पे काम करना, रोबोट्स के साथ काम करना, ऑटोमेशन करना, जिसके लिए कुछ स्पेशल स्किल्स की जरूरत है, जिनमें कि सबसे पहली और बेसिक स्किल है Electricity safety and measurement की स्किल। दोस्तों ये एक ऐसी स्किल है जो कि हर इंडस्ट्री, हर कंपनी की पहली रिक्वायरमेंट होती है, क्योंकि कोई भी कंपनी ऐसा नहीं चाहती कि वो जिस कैंडिडेट को हायर करने जा रही है या हायर कर रही है उसके अंदर इलेक्ट्रिकल सेफ्टी से रिलेटेड नॉलेज ना हो, इंफॉर्मेशन ना हो। इस स्किल में बेसिकली आपको ये पता चलता है कि कौन से ऐसे इंपॉर्टेंट इलेक्ट्रिसिटी रूल है जो कि सेफ्टी से रिलेटेड है, बेसिक सेफ्टी एक्सीडेंट प्रिवेंशन क्या होने चाहिए, क्या प्रोटेक्शन होना चाहिए, कितने टाइप के टूल्स एंड टैकल्स यूज होते हैं इलेक्ट्रिकल इंस्टॉलेशन के टाइम, और भी बहुत सारी चीजें। बेसिकली अगर आपको इस स्किल को सीखना है तो मैं आपको एक डेडिकेटेड कोर्स प्रोवाइड करवा रहा हूँ। तो ये कोर्स आपको मिलेगा स्वयं डॉट कॉम पे। इस कोर्स का लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। ये कोर्स है इलेक्ट्रिसिटी एंड सेफ्टी मेजर का कोर्स। इस कोर्स की अगर बात करें तो बारह वीक का ये कोर्स है। एक फरवरी से ये कोर्स स्टार्ट होने वाला है। अगर आप ये वीडियो फ्यूचर में देख रहे हो तो भी आपको ये कोर्स स्वयं डॉट कॉम पे मिल जाएगा। सिंपली आपको इस कोर्स को इनरोल करने के लिए यहाँ से साइन इन या रजिस्टर कर लेना है। अपने किसी भी मेल आईडी या फेसबुक अकाउंट के थ्रू भी आप साइन अप कर सकते हो। उसके बाद सिंपली आप इनरोल कर लोगे इस कोर्स को। इस कोर्स का अगर लेआउट बताऊं तो बेसिकली इसमें elementary electrical, basic of electricity, उसके बाद general tools and tackle, electric power system, transformer, major substation equipments, earthing, electrical system protection और भी सेफ्टी एंड measurement से रिलेटेड बहुत सारी चीजें हैं। इसका एक छोटा सा ओवरव्यू मैं आपको दिखा देता हूं।
Electricity and Safety Measures. I am Doctor Rakhi Sharma, faculty from School of Engineering and Technology, Indira Gandhi National Open University.
I am the coordinator of this course. This course on electricity and safety measures covers both elementary electrical and safety aspects. This course provides requisite knowledge to enable you to well-informed and capable of working with electrical system with complete understanding.
तो देखा आपने, कोर्स कुछ इस तरीके से आपको वीडियो के फॉर्मेट में मिलेगा। टोटल बारह हफ्ते का ये कोर्स है, आप इसको फ्री में इनरोल कर सकते हो और इलेक्ट्रिकल सेफ्टी एंड measurement से रिलेटेड स्किल्स को अपने रिज्यूम में यहाँ से सीखने के बाद ऐड करके जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हो। तो चलिए जानते हैं दूसरी स्किल PLC programming के बारे में। दोस्तों बेसिकली पीएलसी का मतलब होता है programmable logic controller. Basically P L C किसी भी मशीन का दिमाग होता है और ये हर इंडस्ट्री में आपको ऐसा सिस्टम देखने को मिल जाएगा। हर इंडस्ट्री को पीएलसी प्रोग्रामर की जरूरत होती है क्योंकि वहां पे मशीनों से काम होता है। पीएलसी प्रोग्रामिंग की स्किल एक ऐसी स्किल है जिसमें कि आपको पीएलसी प्रोग्राम बनाना होता है जिस प्रोग्राम के बेस पे मशीनें काम करती है। हर इंडस्ट्री मशीन को कस्टमाइज करना चाहती है अपनी जरूरत के हिसाब से, इसीलिए उन्हें एक प्रोग्रामर की जरूरत होती है ताकि वो जरूरत के हिसाब से मशीन के ऑपरेशन को चेंज कर सके। और रोबोटिक्स एंड ऑटोमेशन में भी इसका एक बहुत बड़ा रोल है। ज्यादातर ऑटोमेशन के काम में पीएलसी का ही यूज किया जाता है। अब ये डिपेंड करता है कि आप कौन सी पीएलसी सीख रहे हो, क्योंकि पीएलसी बनाने वाली बहुत सारी कंपनी है जैसे कि मित्सुबिशी, सीमेंस, डेल्टा, ओमरोन और भी बहुत सारी कंपनी पीएलसी कंट्रोलर्स बनाती है। हर किसी का सॉफ्टवेयर अलग होता है, हर किसी को चलाने का तरीका अलग होता है, बट आपको बेसिक जानने की जरूरत है। अगर आप एक फ्रेशर स्टूडेंट हो तो अगर आपके पास बेसिक नॉलेज है तो ये इंटरव्यूअर को काफी इंप्रेस करेगा और आपके जॉब लगने के चांसेस भी बढ़ेंगे। बेसिक स्किल को कहां से फ्री में सीखना है, चलिए मैं आपको बताता हूं। दोस्तों पीएलसी प्रोग्रामिंग का हिंदी कोर्स आपको फ्री में लर्न वन डॉट कॉम पे मिल जाएगा। मैं इस कोर्स का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। बेसिकली इस कोर्स की अगर बात करें तो इसमें आपको पीएलसी प्रोग्रामिंग की बेसिक, लैडर लॉजिक का basic, implementation of latching and interlock, timers and counters और भी बहुत सारे स्पेशल इंस्ट्रक्शन के बारे में बताया जाएगा। ये जानकारी किसी भी फ्रेशर स्टूडेंट के लिए इनफ है। इस कोर्स का एक छोटा सा इंट्रोडक्शन मैं आपको दिखा देता हूं।
इस कोर्स में आप सीखेंगे कंप्लीट पीएलसी प्रोग्रामिंग ट्यूटोरियल और वो भी हिंदी में। लैडर लॉजिक मैन्युफैक्चरिंग में यूज की जाने वाली top most popular P L C programming language है। लर्न वन के इस कोर्स में आप पीएलसी प्रोग्रामिंग के बेसिक से लेकर advance concept step by step master करेंगे और मुझे विश्वास है कि इस कोर्स के अंत तक आप अपनी स्किल्स को रियल वर्ल्ड में अप्लाई करने के लिए हंड्रेड परसेंट रेडी हो जाएंगे।
तो देखा आपने, ये कोर्स बिल्कुल हिंदी में है और इसमें आपको बेसिक से एडवांस तक की नॉलेज दी जाएगी। वैसे तो ये कोर्स फ्री है, बट आपको अगर इसका certificate चाहिए तो आपको चार सौ निन्यानवे रुपये खर्च करने पड़ेंगे। अगर आपको कहीं इंटरव्यू में certificate की जरूरत पड़ती है तो आप इसी वेबसाइट से चार सौ निन्यानवे रुपये पे करके इस कोर्स का अपने नाम का certificate डाउनलोड कर सकते हो, पा सकते हो। तो चलिए बात करते हैं skill number three, computer networking and communication की स्किल। दोस्तों बेसिकली ये I T field से रिलेटेड स्किल है, बट एक Electrical engineer को नेटवर्किंग एंड कम्युनिकेशन की नॉलेज होनी ही चाहिए, क्योंकि इंडस्ट्री में जो मशीनें होती है वो आपस में कम्युनिकेट करती हैं। कम्युनिकेशन के अलग अलग मोड हो सकते हैं, अलग अलग प्रोटोकॉल्स होते हैं, अलग अलग डिवाइसेस यूज होते हैं कम्युनिकेशन करवाने के लिए। इवन पीएलसी में भी आपको कम्युनिकेशन ही करवाना पड़ता है, तो इसलिए Electrical engineer को कम्युनिकेशन एंड नेटवर्किंग की नॉलेज होनी चाहिए। इसके अंदर आईपी एड्रेस डिफाइन करना, अलग अलग टोपोलॉजी को सीखना जैसे कि ring topology, star topology, hybrid topology, अलग अलग नेटवर्किंग डिवाइसेस के बारे में जानना जैसे कि हब, स्विच, ब्रिज, राउटर्स और भी अलग अलग चीजें।
इन सभी की नॉलेज आपको होनी चाहिए जो कि नेटवर्किंग एंड कम्युनिकेशन में आता है। अगर आप इन स्किल्स को सीखते हो और अपने रिज्यूम में मेंशन करते हो, एक अलग ही इंप्रेशन जाता है रिक्रूटर के ऊपर, जिससे कि ज्यादा चांसेस होते हैं आपके सिलेक्शन के। और खास करके ये स्किल्स आपको आगे चल के बहुत हेल्प करने वाली है इंडस्ट्री में, अगर आप मेंटेनेंस फील्ड में जाना चाहते हो या रोबोटिक एंड ऑटोमेशन में जाना चाहते हो तो। इस स्किल को सीखने के लिए जो फ्री कोर्स का लिंक है वो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। लर्न वन की तरफ से ये कोर्स आपको सिखाया जाएगा, Computer networking course. इसके अंदर जो करिकुलम है कोर्स का वो मैं आपको बता दूं। इसमें आपको बताया जाएगा what is network, networking devices के बारे में जो कि मैंने आपको बताया, ट्रांसमिशन मीडिया के बारे में, लैन के बारे में, टोपोलॉजी के बारे में, ओ एस आई मॉडल के बारे में, नेटवर्क प्रोटोकॉल्स के बारे में। ये चीज़ें बहुत ही इंपॉर्टेंट है हर इलेक्ट्रिकल स्टूडेंट्स के लिए सीखना। तो इस कोर्स को आप फ्री में इनरोल कर सकते हो और certificate चाहिए तो आप इनका certificate पाँच सौ रुपये में पा सकते हो, चार सौ निन्यानवे रुपये में। पहले आप जानकारी ले लो, सीख लो, फिर जॉब के लिए अप्लाई करो। अगर certificate की जरूरत पड़ती है तो चार सौ निन्यानवे रुपये पे करके इसी वेबसाइट से certificate डाउनलोड कर सकते हो। तो ये थे वो तीनों स्किल जो कि आज मैं आपको बताना चाहता था। अगर आपको और भी एडवांस स्किल्स के बारे में जानना है जो कि इंडस्ट्री में चेंज हो रहा है टेक्नोलॉजी में, उसके बारे में जानना है तो आप कमेंट में यस लिख के जरूर बताइए। और अगर आपके पास कोई और भी स्किल्स की एडवाइस है तो भी आप कमेंट करके जरूर बताइए। दोस्तों ये जानकारी अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करना। मैं इस वीडियो पे कम से कम दो सौ लाइक्स का टारगेट रखता हूँ। होपफुली आप लोग इसको इस टारगेट को अचीव करवा दोगे। और इस जानकारी को अपने दोस्तों तक जरूर शेयर करना ताकि उन्हें भी ऐसी यूजफुल इन्फॉर्मेशन के बारे में पता चल सके। आगे ऐसी जानकारी पानी है तो आपको चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना पड़ेगा ताकि आप एक भी यूजफुल वीडियो को मिस ना करो। तो इस वीडियो में इतना ही, मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए thank you.